अगर आप बालों के झड़ने से परेशान हैं, बाल टूट टूट के आपके हाथों में आ जाते हैं, बाल कभी बढ़ते नहीं हैं, बहुत जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं और बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, घने नहीं हैं, तो आज मैं आपके साथ एक ऐसा शैम्पू शेयर कर रही हूँ जिसको लगाने के बाद आपके बाल लंबे भी होंगे, घने भी होंगे और काले भी होंगे। इस शैम्पू को मैं ऐसी चीज़ों से बनाने वाली हूँ जिसके बारे में सभी जानते हैं कि ये चीज़ें बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। कोई भी केमिकल का इस्तेमाल इस शैम्पू में नहीं हुआ है। मार्केट से आप बहुत सारे शैम्पू ख़रीदते हैं और इतने पैसे खर्च करने के बाद भी आपके सारे बाल झड़ जाते हैं, पर इस शैम्पू को इस्तेमाल करने के बाद आपके बाल हंड्रेड परसेंट बढ़ेंगे, काले घने लंबे बनेंगे। यहाँ पे सबसे पहले मैंने ले लिया है एक कप आंवला। आंवला सभी जानते हैं बालों के लिए बहुत अच्छा होता है, बालों को लंबा घना काला बनाता है। इसे खाने में भी खाना चाहिए, साथ ही लगाना भी चाहिए, दोनों तरीके से यूज़ करना चाहिए, तभी आपको जल्दी इसका असर मिलेगा, इसका रिज़ल्ट मिलेगा। दूसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे एक कप शिकाकाई यूज़ कर रही हूँ। जो शिकाकाई होता है ये बालों में शाइन लाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। नेचुरल आपका कंडीशनर है, बहुत अच्छी शाइन लेकर आता है, बालों को सिल्की स्मूथ बनाता है। तीसरी चीज़ जो मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो है अरीठा। अरीठा क्या करता है, बहुत ज़्यादा झाग बनाता है, तो आपको शैम्पू जब आप बनाएंगे तो उसमें बहुत ही अच्छा झाग बनेगा और आपके बाल बहुत अच्छे से साफ़ होंगे। तो ये है नेचुरल चीज़ें जिससे आज हम शैम्पू बनाने वाले हैं हर्बल घर पे। ये तीनों चीज़ें आपको किसी भी परचून किराना की दुकान पे आसानी से मिल जाएगी। आपको एक एक कटोरी ले लेना है, इसे रात को भिगो कर छोड़ दीजिए। एक से डेढ़ गिलास पानी आपको डालना है और इसे भिगो कर छोड़ देना है ताकि ये सुबह तक फूल जाए। और यहाँ पे मैंने रात को इसे भिगो कर छोड़ दिया था, सुबह तक ये देखिए काफ़ी अच्छे से फूल चुका है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो इस तरह से सॉफ्ट हो जाना चाहिए। अब क्या करना है, इसे हमें पकाना है। इसमें कुछ चीज़ें मैं अभी और डालूंगी जिससे ना ये बिल्कुल शैम्पू जैसा लगेगा। अभी आपको लग रहा हो क्या है ये, ये पानी जैसा है, ये कोई शैम्पू है। बिल्कुल शैम्पू बनाएंगे पर थोड़ा सा इसका तरीका अलग है। वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पे दो चम्मच मैं इसमें मेथी दाना डाल रही हूँ। जो मेथी दाना आप जानते हैं कि बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है, बालों को मजबूत बनाता है, लंबा घना बनाता है। दो चम्मच मैंने मेथी दाना डाल दिया। दो चम्मच मैं यहाँ पे फ्लैक्सीड्स डाल रही हूँ, जिसे अलसी के बीज भी बोला जाता है, और ये भी बालों के लिए बहुत ही बढ़िया होता है, बालों को लंबा घना मजबूत बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। आप चाहे तो जब आपने भिगोया है ना उसी टाइम भी इसे डाल सकते हैं। मैं डालना भूल गई थी इसलिए मैंने अभी डाला है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
तो अब क्या करेंगे, इसे गैस पे रख देंगे और जो गैस है ना वो आपकी मीडियम पे होनी चाहिए, तेज़ नहीं रखेंगे। मीडियम पे इसे धीरे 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 पकने देंगे ताकि ये सारी चीज़ें पक जाए और इसका जितना भी असर है पूरा पानी के अंदर आ जाए, क्योंकि हमें इसका पानी यूज़ करना है। इसे पकने देंगे जब तक कि थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए, इसे अच्छे से उबलने देते हैं। यहाँ पे इसका उबाल आ चुका है और आप देख सकते हैं कि इसका जो पानी का कलर है वो भी काफ़ी चेंज हो गया है, पर अभी भी ये बहुत ज़्यादा पतला लग रहा है, बिल्कुल भी शैम्पू जैसा नहीं लग रहा है। तो मैं यहाँ पे क्या करने वाली हूँ, इसमें थोड़ा सा मैं ना फ्लैक्सीड और डाल दूँगी, यानी अलसी के बीज और डाल दूँगी, जिससे क्या होगा, जेल बनता है और जेल बनने के बाद ये जो हमारा पानी है ये गाढ़ा हो जाएगा शैम्पू जैसा। तो इसे थोड़ा सा मैं और पकने देती हूँ ताकि ये गाढ़ा हो जाए। और स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा भिगोते टाइम, नहीं तो फिर आपको बहुत ज़्यादा पकाना पड़ेगा और फिर आपकी गैस फूकेगी, फिर बोलेंगे मैम इतना ही तो गैस फूक गई। तो ऐसा नहीं करना है, एक गिलास डेढ़ गिलास मुश्किल से पानी डालना है। यहाँ पे मैं चार चम्मच इसमें और फ्लैक्सीड डाल देती हूँ, जिससे कि ये जो शैम्पू है ना हमारा एकदम। अभी इसमें मैंने आपके सामने दो चम्मच डाला है, दो चम्मच मैंने और डाला था, तो यहाँ पे चार चम्मच मैंने डाला है, जिससे कि हमारा ये पूरा गाढ़ा हो जाएगा। अच्छे से उबाल दे दीजिएगा और जब इसमें थोड़ा सा पानी बचे तब हमें गैस को बंद कर देना है। अभी ये पहले से गाढ़ा हो गया है, इसे ठंडा करेंगे तो ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी चीज़ें बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं, पानी हमारा काफ़ी थिक हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे गैस को बंद कर रही हूँ। ये देखिए पानी इस तरह का गाढ़ा हो जाना चाहिए। अभी ये ठंडा होगा ना तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो फ़िलहाल अब मैं गैस बंद कर देती हूँ। मुझे लग रहा है कि पानी काफ़ी हद तक सूख चुका है, काफ़ी गाढ़ा हो गया। देखिए बहुत कम पानी नज़र आ रहा है। तो अब क्या करना है, इसके बाद मैं इसे छानूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक छन्नी ले ली है, एक बर्तन ले लिया है जिसके अंदर मैं इसे छानने वाली हूँ। नीचे जो पानी निकल रहा है ये हमारा शैम्पू है और इसको आप एज अ टॉनिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं और एज अ शैम्पू भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं तरीका बताती हूँ कैसे करना है। और ये जो लेफ़्ट ओवर है ना, ये जो हमारा बचा हुआ है, इसे फेंकना नहीं है, बहुत ही काम का है ये भी। आपको क्या करना है, इसे ठंडा करके जो अरीठा के बीज हैं वो निकाल दीजिए, बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे क्योंकि इस टाइम पर अरीठा बहुत सॉफ्ट हो चुका है। ठंडा करके अरीठा के बीज निकालिए, बाकी सारी चीज़ों को आप मिक्सी में ग्राइंड कर दीजिए। ग्राइंड करके एकदम पतला पेस्ट बना लीजिए और उस पेस्ट को आप अपने बालों पे अप्लाई कर सकते हैं हेयर मास्क की तरह। और उसे एक घंटा लगे रहने दीजिए, एक घंटे बाद बालों को धो दीजिए, कोई शैम्पू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो यहाँ पे मैं सारा छान लेती हूँ और इसका पूरा पानी निकाल लेती हूँ और इसे भी मैं फेंकूंगी नहीं, इसे मैं अपने बालों में अप्लाई करूँगी। तो ये सारा जो वेस्ट है ना, ये वेस्ट नहीं है, ये बहुत काम का है, इसे मैं यूज़ करूँगी। तो यहाँ पे हमारा पानी निकल चुका है और ये हमारा शैम्पू तैयार हो गया है।
और ये बहुत ही अच्छा झाग भी देता है। वैसे मैं आपको एक दो, एक तरीका और बताऊंगी कैसे आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे आप अपने बालों में डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं हेयर टॉनिक की तरह, और एक घंटा लगे रहने दीजिए, आपके बाल बहुत ही अच्छे हो जाएंगे। इसे एक घंटा के बाद खाली पानी से वॉश करना है, कोई शैम्पू नहीं लगाना। मैं आपको इसका झाग दिखाती हूँ। यहाँ पे जो बर्तन पड़े थे ना, इसे मुझे धोना है, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी नॉर्मल डाल रही हूँ और इसको मैं दिखाती हूँ कि इसमें भी कोई शैम्पू नहीं है, बस हल्का सा बर्तन में लगा हुआ है, फिर भी इसमें कितना ज़्यादा झाग बन रहा है। इस पानी को इस तरह से हिलाएंगे और आप देखेंगे इसमें बहुत सारे झाग बनने शुरू हो गए हैं। ये देखिए, जितना मैं हिला रही हूँ ना उतना ज़्यादा झाग बनेगा, तो कोई दिक्कत नहीं होती इस शैम्पू को लगाने में, बहुत ही अच्छा झाग भी बनता है। ये देखिए, अभी इसमें मैंने शैम्पू नहीं डाला, शैम्पू डालूंगी तो और ज़्यादा झाग बनेगा। तो इस तरह से इसमें मैंने आपको दिखा दिया कि झाग भी बहुत अच्छा बनता है। बट कई बार क्या होता है ना कि कुछ लोग बोलते हैं कि मैम बालों में तेल बहुत ज़्यादा लगा हुआ था और इस शैम्पू को लगाया तो झाग नहीं बना। तो मैं क्या करती हूँ, उसके लिए मैं यहाँ पे शैम्पू बेस ले रही हूँ। ये आपको ना ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ये मैं क्यों यूज़ करती हूँ, क्योंकि इसमें कोई भी सल्फेट पैराबेन नहीं है, ये बिल्कुल केमिकल फ्री है, बालों के लिए सेफ़ है, इसलिए मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो या मैं क्या करूँगी, इस इसे ठंडा करने के बाद ना इस जो शैम्पू बेस है इसको मैं इसके अंदर मिला दूँगी। इतना मिलाना है कि ये गाढ़ा हो जाए और जिससे कि काफ़ी अच्छा झाग बने। अगर आपके बालों में तेल भी लगा हुआ है ना तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप इससे बालों को धोइए, बिल्कुल मार्केट जैसा शैम्पू काम करता है ना वैसा ये काम करता है, कोई कंडीशनर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है इसे लगाने के बाद। तो ये देखिए हमारा शैम्पू तैयार हो गया है। अगर आप ये शैम्पू बेस नहीं ख़रीदना चाहते तो जो शैम्पू आप अपने बालों के लिए यूज़ करते हैं ना वो, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना गाढ़ा शैम्पू हमारा तैयार हो गया। अब इसमें शैम्पू बेस मिला दिया तो इसमें बहुत ज़्यादा झाग बनने वाले हैं। आप इसे किसी भी बॉटल में इस तरह से स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं, कई कई महीने ये ख़राब नहीं होता है। जब भी आपको इसे यूज़ करना हो एक दो दिन पहले निकाल के रख लीजिएगा, अपनी बॉटल में भरिए और फिर इसे यूज़ करिए। बाहर ज़्यादा मत रखिएगा क्योंकि गर्मी का टाइम आ रहा है, ये ख़राब भी हो सकता है। तो मैं क्या करूँगी, इसे कांच की बॉटल में भर लिया है मैंने और इसे मैं फ्रिज में रख दूँगी। बाकी मैंने इस तरह की एक बॉटल ली है जो कि मेरे पास खाली पड़ी थी। इस तरह की कोई भी शैम्पू की बॉटल आपके पास खाली पड़ी हो, इस तरह से इसको भर के रख लीजिए और इसे यूज़ करिए। जब ये खाली हो जाए तो वो जो हमने फ्रिज में स्टोर किया हुआ है उसे आप फिर से इसमें रिफ़िल कर सकते हैं। तो ऐसा करने से बहुत ज़्यादा दिन चलेगा और आपके बाल ऐसे सिल्की शाइनी हो जाएंगे ना, आप मुझे कमेंट करके खुद बोलेंगे कि मैम इसको लगाने के बाद हमारे बाल बहुत ही अच्छे हो गए और कोई भी मार्केट का आपको शैम्पू ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैं इसे खुद ट्राई करती हूँ, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। आप भी इसे ट्राई करिए और अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा।